Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
आज एक बड़ा खास दिन है। सर दिना भाना जी का आज परिनिब्बत दिन है, दिवस है। आज के दिन सर दीना भाना जी ने अपना शरीर पूरा किया था 2006 में 29 अगस्त को। पिछली बार भी जब हमने 29 अगस्त को कार्यक्रम लगाया था तो तब भी सर दीना भाना जी के बारे में उनको हमने नमन किया और उनके बारे में हमने बताया था। दरअसल मोमबत्ती जब जलती है तो माचिस की तिली को लोग भूल जाते हैं और मोमबत्ती को याद रखते हैं। ये एक प्राकृतिक बात है क्योंकि ये एक हमारी परंपरा में है। लोग स्टार्टर को, यानी जो स्टार्ट करता है, जो मोमबत्ती को जलाता है, उसको भूल जाते हैं और मोमबत्ती के प्रकाश को प्रकाश और जिसने मोमबत्ती पकड़ रखी है उसको याद रख। पर इसमें अच्छा मानने के लिए और बुरा मानने के लिए कोई बात इसमें है नहीं। जवानी के दिनों में जब जयपुर में रहते थे तो एक भैंस के दूध के ऊपर झगड़ा हुआ। किसी ने, जो वमर था उसने कोई भैंस दी उनके पिताजी को, जो सर दीना भाना जी के पिताजी थे, कि आप इसको पालो। वो उसको पालते थे, सारा उसका मेहनत करते थे और दूध ले जाता था वमन। ये बात सर दीना भाना जी को बड़ी खटकती थी और उनका झगड़ा उनके फादर से हुआ इस बात को लेके, क्योंकि फादर जानते थे कि हमारी स्थिति बड़ी खराब है, इसलिए बेटे को चुप कराते थे। मगर बेटा जवान और जागृत और विद्रोही, वो घर से निकल गए, घर छोड़ के चले गए जयपुर से और पूना पहुंच गए। और पूना के डीआरडीओ में वहां जो स्वीपर का काम है वो करने लगे। पर बचपन के जवानी के दिनों में उन्होंने बाबा साहब की स्पीच को सुन लिया और बाबा साहब की स्पीच जो सुन लेता है, चाहे अब सुन ले, चाहे पहले सुन ले, चाहे अब पढ़ ले, चाहे किसी से सुन ले, उस आदमी के अंदर जो पुराना, सदियों पुराना जो समण होने का बीज है उसको पानी मिल जाता है और वो पौधा बन जाता है, और कोई सही से पाल ले तो दरख्त भी बन जाता है और बड़ा मजबूत, फिर वो उखड़ता नहीं।
ऐसा ही बीज जब उनके अंदर पड़ा और वो पहले से ही समण थे, बल्कि दीना भाना सर तो महासमण थे, तो वो जन जागृति उनके अंदर रही। काम बेशक उनको गंदा मिला, क्योंकि परंपरा के तहत में मिला था, क्योंकि ज्यादा पढ़े लिखे थे नहीं, तो उस गंदे काम को करने के बावजूद भी बाबा साहब Ambedkar का जो बीज ऐसा पड़ा, उन्होंने वहां पुणे के अंदर डीआरडीओ में बाबा साहब के जन्मदिन की छुट्टी मांग ली कि बाबा साहब के जन्मदिन की जयंती की छुट्टी चाहिए। ये जो पुराना समण संघी का जो समण होने का जो बीज उनके अंदर था, उस बीज ने उनको चेताया। चाहते तो वो खुद भी छुट्टी लेके बैठ जाते, पर वो चाहते थे कि इस बीज को चारों तरफ फैलना चाहिए और सबको पता चलना चाहिए, इसलिए खुलेआम छुट्टी मांगी। अफसरों ने डांटा डूटा धमकाया, पर वो माने नहीं। अफसरों ने सस्पेंड कर दिया। सस्पेंड करने के बाद भी नहीं माने। जो जागृत आदमी है, फक्कड़ आदमी है, क्या बिगाड़ लेगा कोई उसका। तो वहां वो सस्पेंशन के विरुद्ध में लड़ाई शुरू की और पता चला कि यहाँ पर कोई रविदास मत का काशीराम रविदसिया है। तब वो काशीराम रविदसिया लिखते थे और क्लास वन अफसर हैं, पंजाब के हैं, बड़े लंबे चौड़े हैं। तो अपनी फरियाद लेके वो वहां गए कि भाई देखो हमारे समाज की बात है, आप भी समाज से आते हो, हम भी समाज से आते हैं, दोनों समण हैं, आप मेरी मदद करो। उन्होंने अपने सस्पेंशन की बात बाद में रखी, पहले कहा कि छुट्टी चाहिए। कहा होगा कि छुट्टी को होगी तो देखिए आप अपना सस्पेंशन संभालो जो सस्पेंशन है, पर दीना भाना जी अड़ गए। साहब Kanshiram, तब तक साहब Kanshiram नहीं थे, Kanshiram रविदसिया थे। वो समझे नहीं कि ये किस व्यक्ति की छुट्टी मांग रहा है और क्यों मांग रहा है, कौन Ambedkar, कैसा Ambedkar. इस सम, ये बात समझाने के लिए एक उन्होंने माचिस की डिब्बी उनको दी। माचिस की डिब्बी जो आग लगाती है, यानी कि एनिहिलेशन ऑफ cast. वो किताब जो माचिस की डिब्बी है, बारूद की डिब्बी है, वो किताब इतनी खतरनाक है, मैं जब भी उस किताब को उठाता हूं एक पन्ने से दूसरा पन्ना आगे नहीं पलट पाता। मैं उस किताब के ऊपर एक हजार वीडियो बना दूंगा और वो भी कम है। उसके हर शब्द में एक वीडियो है, हर शब्द में एक घंटे का व्याख्यान है। वो इतनी जबरदस्त किताब है। उसके बारे में लेखक कहते हैं, जो दुनिया भर के लेखक और साहित्यकार जिन्होंने रिसर्च की है, कि अगर बाबा साहब का सारा साहित्य भी खत्म हो जाता, सारे वॉल्यूम भी खत्म हो जाते और ये एनिहिलेशन ऑफ cast का सिर्फ भाषण बच जाता, तो भी पूरा साहित्य इसके अंदर है। और वो वास्तव में है, क्योंकि वो बहुत कॉम्पैक्ट है, वो बहुत कॉम्प्लेक्स है, उसके एक एक शब्द में पूरा का पूरा सार है, पूरा एक एक घंटे का लेक्चर है, उस पर एक एक घंटे का लेक्चर दिया जा सकता है।
तो वो किताब साहब Kanshiram ने पढ़ी और साहब Kanshiram भी जागृत थे, जगे हुए थे। और जगे हुए आदमी को बस थोड़ी सी कहीं से माचिस मिल जाए, उसके अंदर बारूद भरा होता है, वो फट जाता है। वही जो माचिस की डिब्बी सर दीना भाना जी ने उनको दी, उस माचिस की डिब्बी से साहब Kanshiram के अंदर का बारूद फट गया और रात में नहीं सो पाए। और उन्होंने प्रण कर लिया कि अब हमको समाज के अंदर जाना है और इस आग को चारों तरफ फैलाना है ताकि हमारे लोगों की ठंड दूर हो सके, ताकि हमारे लोग इस पर खाना बना सकें, ताकि हमारे बच्चों को गर्मी से ठंड से बच जाए, ये तापमान या आग जाना चाहिए। और वो लग गए। सर दीनाराम भाना जी के साथ में सर डी के खापर्डे भी थे। डी के खापर्डे पुराने मिशनरी अम्बेडकरवादी थे। वहीं इनकी दोस्ती हुई, वो दोस्ती बनी आगे, वहीं साहब Kanshiram जी ने तय किया, फिर उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ी, बाकी हिस्ट्री आप जानते हैं। सर दीना भाना जी का जो काम था बहुत बढ़िया था, क्योंकि जितनी जानकारी उनको बचपन में हुई उसका उन्होंने पूरा फायदा उठाया। बुद्ध की एक धम्म गाथा है कि कोई आदमी अगर एक हजार धम्म गाथाएं रट ले, पढ़ ले और लोगों को धमकाता फिरे कि मैं एक हजार गाथाएं जानता हूं, तुम मेरी बात मानो, वो आदमी धम्म के लिए बेकार है। अगर कोई एक गाथा पढ़ लेता है, गाथा मतलब गाकर बताई हुई कथा, यानी कि जो बुद्ध ने बातें बताई गाकर, जिनको गाया जाता है, अगर एक कोई गाथा पढ़ ले, कोई समझ ले और उसको लोगों को समझाए, तो वो हजार गाथा वाला जो लोगों पे दादागिरी जमाता है उससे लाख गुना बेहतर है। भिक्खु या उपासक या जो बताने वाला है या समझाने वाला है या विचारक है, या आज हम जिसको कहते हैं प्रवक्ता या वक्ता या स्पोक। वही काम सर दीना भाना जी ने किया कि उन्होंने एक ही गाथा सुनी बाबा साहब की और एक गाथा को उन्होंने कंठ में बांध लिया और उसी के लिए वो आगे बढ़े और वो काम आगे बढ़ गया। तो जो माचिस पकड़ाई, वो माचिस पकड़ाई दीना भाना जी ने, और जो बारूद था साहब Kanshiram के अंदर वो बारूद फटा और उसका परिणाम आप सब देख रहे हो। हम सब यहाँ आगे आज काम कर रहे हैं और वो काम उसी थीम पे चलता है। पर किसी व्यक्ति को कैसे छोटा बनाया जाता है, कैसे उसको खींच के छोटा कर दिया जाता है, इसको भी समझे आप। सर दीना भाना जी ने कभी भी जाति को आगे नहीं बढ़ाया। जो डॉक्टर Ambedkar को सुन लेता है उसकी जाति उस दिन खत्म हो जाती है, चाहे भले ही वो buddhist बने या ना बने, वो buddhist हो जाता है क्योंकि उसकी जाति खत्म हो जाती है। सर दीना भाना की भी जाति खत्म हो गई। अगर उनकी जाति ना होती, जाति होती उस समय, तो वो एक रवि दसिया के पास नहीं जाते, क्योंकि एक व्यक्ति जो जिसको ये कहते हैं कि ये वाल्मीकिन है या वाल्मीकि से आए हुए हैं, या जो आज उनके लोग उनको खींच खींच कर वाल्मीकि बोलते हैं, या जो वाल्मीकिन बोलते हैं, या कुछ लोग दीना भाना भंगी बोलते हैं, या कुछ लाल बेगी बोलते हैं, या ये कहते हैं कि ये हमारे स्वीपर क्लास में से आते हैं, वो उनका कद खींच खींच कर छोटा कर दिए। एक ऐसा व्यक्ति जिसने माचिस की डिब्बी पकड़ाई और जिसने मोमबत्ती जलाई और जो बारूद जमा, वो व्यक्ति अग्नि महाश्रमण में आता है, वो जात से ऊपर उठ गया, उसकी जाति खत्म हो गई, वो व्यक्ति दोनों भाई भाई हो गए, एक वाल्मीकिन यानी एक वाल्मीकि और एक रविदासिया, दोनों मिलकर अम्बेडकरवादी हो गए, दोनों मिलकर buddhist हो गए, दोनों मिलकर अलग चला रहे हैं। पर लोगों को रास नहीं आता, क्योंकि जो ये देखता है, अरे ये तो दोनों भाई फिर एक हो गए, वो भाइयों को एक कैसे होने देगा? तो वो कुछ लोगों में देखता है जिनमें ऐसा कुछ है कि जिनको नेता बनना है, जिनको पद चाहिए, जिनको पोस्ट चाहिए, जिनमें अकल कम है, जो बेवकूफ हैं, जिनको जानकारी नहीं है, जिनको समझ में नहीं आता कि सर दीना भाना जी ने क्या किया, क्या काम नहीं किया, वो उनको जात पकड़ा देते हैं, वो उनको पद और पोस्ट पकड़ा देते हैं, वो दोनों भाइयों में आपस में लड़ाने का सामान पकड़ा देते हैं। वैसा ही सामान उनके दोनों के जाने के बाद पकड़ाया गया। और कुछ लड़कों ने और कुछ लड़कियों ने जिनको नेता बनना है, जिनको समाज से चंदा का धंधा करना है, जिनको पैसा इकट्ठा करना है, जिनको पोस्टर छपवाने हैं, जिनको फेमस होना है, वो क्या कहते हैं, दीना भाना जी ने इतना काम किया और उनका कहीं नाम नहीं है, दीना भाना जी ने ये शुरू किया और सब लोग Kanshiram जी को श्रेय देते हैं। दोनों भाइयों को लड़ा रहे हैं आपस में। दीना भाना जी ने ऐसा कहा पर उनका कहीं नाम नहीं है, उनका कोई नाम लेवा नहीं है। ये जो Kanshiram वाले लोग हैं, ये जो Ambedkar वाले लोग हैं, ये दीना भाना जी का कहीं नाम नहीं लेते, ये जात के कारण नाम नहीं लेते। सारा आरक्षण तो ये Ambedkar वाले, ये रविदासिया वाले खा गए, हमको क्या मिला, ये बातें वो बोलते हैं। तो आपको कुछ जानकारियां होनी चाहिए, क्योंकि ये सवालों के जवाब देने के लिए जब तक जानकारी नहीं होगी आप सवालों के जवाब दे नहीं पाएंगे। ये जो पोर्टल आरंभ हुआ पांच मई से, इस पांच मई के पोर्टल को शुरुआत करने के लिए, क्योंकि काम तो बहुत पहले से चल रहा है, काम तो दो हज़ार एक और दो से ये बात चल रही है कि इकट्ठा होना, इकट्ठा होना है, उसके प्रयास जारी हैं, पर लोगों ने सुना नहीं, क्योंकि गवर्नमेंटें थी तब कोई खतरा वतरा था नहीं। अब लगता है लोगों को खत्म होने वाले हैं तो सुन रहे हैं। अब लोगों को ये भी समझ में आ रहा है कि संगठन से बात नहीं बनेगी, संघ ही चाहिए। तो संघ में लोग बात को समझ रहे हैं, जुड़ रहे हैं, बहुत तेजी से आ रहे हैं। पर इसकी जो वर्चुअल जो मीटिंग स्टार्ट हुई वो कोरोना काल में हुई, और कोरोना काल में एक लड़के ने मेरे से ये पूछा कि हमने आपका भंगी वाला वीडियो सुना और हमारे कुछ सवालों के जवाब हैं।
सवाल पूछने हमें। तो वो लड़का मेरे से फ़ोन करके सवाल पूछता है, मैं उसके जवाब देता हूँ। वो कहता है कि जी ऐसी जानकारी तो हमें किसी ने दी नहीं आज तक, मेरे कुछ मित्र हैं, वो मित्र मैं ले आऊँ, अगर वो सवाल करें तो आप जवाब दें। तो मैंने कहा ले आओ, कोरोना काल में तो सब बंद था। तो उन्होंने, मैंने कहा भाई जूम पे आप आ जाना, फोन पे तो नहीं, जूम पे हम आपस में मिल भी लेंगे, बात भी कर लेंगे। तो जूम पे पांच सात लड़के वो आए और जाहिर सी बात है कि वो भंगी के वीडियो में इंटरेस्टेड थे और वो सर दीना भाना के फॉलोवर थे, वो साहब Kanshiram के भी फॉलोवर थे, पर दीना भाना जी के ज्यादा फॉलोवर थे। तो उनसे बात होने लगी, पांच सात लोग आए, फिर तीन चार लोग और आए। फिर मैंने अपने कुछ मित्रों को फोन कर दिया जो बातचीत करना चाहते थे, हम आपस में पहले से बात करते थे, बड़ा बढ़िया प्लेटफॉर्म हो गया। हमें आइडिया नहीं था कि ये जो माध्यम है इतना बढ़िया माध्यम है कि यहाँ हम रोज चार घंटे की संगति कर सकते हैं और वो भी बहुत कम पैसे में। छह हजार सात सौ पचहत्तर तेईस अठहत्तर रुपये जाते हैं, लगभग सात हजार जाते हैं एक महीने के, और उसमें हम पूरे महीने चौबीस घंटे संगति कर सकते हैं। तो उन्होंने लिंक भेजा, लिंक भेजने के बाद में चार पांच दिन उनसे बात हुई, फिर वो लिंक मैंने जारी करना शुरू कर दिया और ये संगति चलनी शुरू हो गई। ये संगति चलती रही, ये आगे बढ़ती रही, पर उन लड़कों ने छोड़ दिया। उन लड़कों ने यहाँ जो हमारे पुराने साथी जो जा चुके हैं अब यहाँ से, उन पे जातिवाद का आरोप भी जड़ा उन्होंने। सही हो सकता है, गलत हो सकता है, बहस में नहीं जाना चाहिए। लड़कों को लगा कि जातिवादी कुछ बात हुई है, उधर जो वो हमारे साथी थे उनको लगा कि ये लड़के अभी ना समझ हैं। ये बातें बैठ कर तय हो सकती हैं, मगर कोई झगड़ा बड़ा नहीं था। पर लड़के किसी सामाजिक संगठन से पहले ही जुड़े हुए थे और उनको अपना सामाजिक संगठन से बड़ा लगाव था, और कुछ लड़के उनमें जातिवादी संगठन से जुड़े हुए थे, उनको जातिवादी संगठन का बड़ा अभिमान था, गर्व था, और बात वो Ambedkar की करते थे। तो मुझे कई बार हंसी आती थी, अरे जाति का संगठन लेके घूम रहे हो, जातिवाद की बात कर रहे हो, सर दीना भाना जी को जाति में खींच लाए और बात करते हो Ambedkar की, कैसे Ambedkarite हो। पर कहते नहीं हम, खासतौर से मैं नहीं कहता, मैं कड़वा संगठनों को तो बोलता हूं पर व्यक्ति को नहीं बोलता, क्योंकि मैं व्यक्ति के लेवल का जानता हूं। मैं भी कभी जीरो से उठ के आया हूं, या आप ये कह सकते हैं कि मेरे फादर ने और मेरे दादा ने मेरे को जीरो से आने नहीं दिया। उनकी जितनी जानकारी थी जो उन्होंने बाबा साहब से सीखी या जो भगवान बुद्ध को पढ़ा, वो सब जानकारी मैंने अपने घर में सीखी। इसलिए मुझे उनको देख के तरस भी आता था और हंसी भी आती थी, अरे क्या बच्चे हैं, पर बच्चे हैं, इसलिए उनको कभी कड़वा कहा नहीं। पर मैं नहीं बोलता, जो बाकी मेरे साथी जो और जो लोग दाएं बाएं होते हैं या जो नए आते हैं या जुड़ते हैं, वो कई बार जोश में बोल जाते हैं, अरे ये क्या उलझुल बोल रहे हैं, इनको समझाना पड़ेगा। वो बुरा लग जाता है, किसी को भला लग जाता है। पर वो लड़के चले गए।
कल को अगर ये समण संघ बहुत बड़ा, जैसा कि इसका रुझान आ रहा है और ये रुक नहीं रहा है, बड़ा होता है, तो कह सकते हैं कि इसकी जो माचिस है वो दीना भाना जी के फॉलोवर कुछ लड़के आए थे और उन्होंने शुरुआत की थी। इसमें कुछ जाता भी नहीं है। किसी को श्रेय देने में या किसी को कुछ कहने में समण संघ का क्या जाता है। समण संघ तो सबको श्रेय देना चाहता है, सभी समण हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि जो समण संघ है, समण संघ ना हमने स्टार्ट किया, ना उन लड़कों ने स्टार्ट किया, ना वो सर दीना भाना जी ने स्टार्ट किया, ना Kanshiram जी ने स्टार्ट किया, ना वो बाबा साहब ने स्टार्ट किया और ना वो बुद्ध ने स्टार्ट किया। समण संघ तो बुद्ध से भी पहले से चला आ रहा है, ये तो हमें जानकारी है, इसलिए हमें फर्क नहीं पड़ता। और वैसे भी ये कोई संगठन तो है नहीं, कोई राजनीतिक पार्टी तो है नहीं, कोई ऐसा संगठन तो है नहीं जो चंदा वंदा लेता हो या कोई व्यक्तिवाद में जाता हो या व्यक्ति को श्रेय देता हो या व्यक्ति की प्रशंसा है। तो यहाँ कोई व्यक्ति प्रशंसा लेने को तैयार भी नहीं। देते रहो आप जिसको प्रशंसा देनी है, यहाँ किसी को फर्क नहीं पड़ता। बोलते रहो जो बोलना है, ये पहले आया वो बाद में आया, हमें फर्क नहीं पड़ता। हमें इससे फर्क पड़ता है कि समण संघ की आइडियोलॉजी को कितने लोग सीख गए, कितने लोग नहीं सीखे। जो नहीं सीखे वो क्यों नहीं सीखे और जो सीख गए वो क्या कर रहे हैं। तो जो जातिवाद में सर दीना भाना जी को खींच के लाए, उनको लोगों ने हथियार पकड़ा दिए। पहले तो दोनों भाइयों को अलग किया, फिर ये कहा कि ये Kanshiram वाले लोग सारा सारा आरक्षण खा गए। अरे भाई, कितनी बार बताया, कितनी बार बताया आपको। आप ये बताओ कि ये जो Kanshiram वाले जो लोग हैं, Kanshiram साहब वाले जो लोग हैं, या जो बंगाल के अंदर परिया लोग हैं, नमोशूद्राय लोग हैं, जो तमिलनाडु के अंदर परिया लोग हैं, या जो मादा और मादी को आंध्र प्रदेश के अंदर लोग हैं, या जहां जहां और भी लोग हैं, जहां जहां बाबा साहब Ambedkar की बात को मान के लोग पढ़ रहे हैं, वो जितने भी लोग हैं उनको जो आरक्षण मिल रहा है एजुकेशन का या पॉलिटिकल में एमएलए एमपी बनने का और या उनको नौकरी में रिजर्वेशन का, इसको क्या रविदास के लोग दे रहे हैं? क्या रविदासिया लोग अपने हाथ से अलॉट करते हैं इसको? इसको क्या परिया लोग अपने हाथ से अलॉट करते हैं या मादा मादी को अपने हाथ से अलॉट करते हैं? भाई ये आरक्षण जो मिलता है, इसके अलॉटमेंट का जो पावर है किसके पास है? कौन आरक्षण को देता है? आरक्षण की पॉलिसी जो लिखी हुई है, जो रूल लिखा हुआ है, जो नियम बना हुआ है, उसकी पॉलिसीज कौन बनाता है? उसके कानून कौन बनाता है? कौन उसकी लिस्ट बनाता है? कौन कहता है कि ये आरक्षण इसको मिलेगा, ये मिलेगा? वो सरकारें किसकी हैं? वो सरकारें क्या साहब Kanshiram के लोगों की हैं, उनके फॉलोवर की हैं, या उनकी पार्टी ने पॉलिसी बनाई, बाद में बनी पार्टी तो, या उन्होंने पार्टी बनाई? हालांकि आरक्षण तो पहले से मिल रहा है। बाबा साहब ने कानून बनाया, आरक्षण मिलता है। बाबा साहब ने लिस्ट बनाई जिसको शेड्यूल cast बोलते हैं, शेड्यूल बनाया कास्टों का, उस कास्टों की सूची के हिसाब से वो मिलता है। और उसमें कंडीशन ये लगा रखी है कि इस नौकरी तक के लिए दसवीं तक पढ़ा होना चाहिए, इस नौकरी के लिए बारहवीं तक पढ़ा होना चाहिए, इस नौकरी के लिए ग्रेजुएट होना चाहिए, इस नौकरी के लिए एमए होना चाहिए, इस नौकरी के लिए एमफिल होना चाहिए, इस नौकरी के लिए पीएचडी होना चाहिए।
तो वो रिक्वायरमेंट तो पूरी करनी पड़ेगी। आरक्षण तो आधा भी नहीं मिला क्योंकि पढ़े लिखे लोग थे ही नहीं। इसलिए जो उसमें कंडीशन है पढ़े लिखे की, मिलेगा तो उसी को जो पढ़ा लिखा होगा, और अगर पढ़े लिखे ज़्यादा आ जाएँगे तो उसको मिलेगा जो पढ़े लिखे ज़्यादा मार्क्स लेके आ जाएगा। इस इस बात को समझने में क्या दिक्कत आती है क्या? इस बात को समझ में नहीं आता कि नौकरी लेने के लिए पढ़ना ज़रूरी है, सफ़ाई की नौकरी के लिए पढ़ना ज़रूरी नहीं है। पर बाबा साहब के कहने पे जिन जिन लोगों ने सफ़ाई की काम छोड़ दिया या चमड़े का छोड़ दिया या गंदा छोड़ दिया, उनको नौकरी थी भी तो भी उन्होंने नौकरी नहीं ली। नॉर्थ भारत के अंदर जितने भी चमड़ा रंगने का काम करने वाले, चमड़ा काटने का काम करने वाले, जानवर की खाल निकालने का काम करने वाले, या जूता गांठने वाले, या जूता बनाने वाले, या चमड़े की मसक बनाने वाले, या चमड़े की बेल्ट बनाने वाले, या चमड़े की घोड़े की जीन बनाने वाले, या चमड़े की जैकेट बनाने वाले, या चमड़े के ग्लव्स बनाने वाले, या चमड़े के दस्ताने बनाने वाले, या चमड़े का कोई भी काम करने वाले लोग थे, उसमें बहुत आमदनी हुआ करती थी। दुनिया में सबसे ज़्यादा आमदनी चमड़े के काम से पुराने जमाने में होती थी। जिसके पास जितना ज़्यादा चमड़ा, जितना ज़्यादा लेदर, उतना बड़ा आदमी, इतना बड़ा रिच। पर बाबा साहब की एक आवाज़ पे नॉर्थ इंडिया के सभी लोगों ने चमड़े का काम छोड़ दिया। भूखे मर गए, ठेले लगाए, राज बने, मिस्त्री बने, पढ़े लिखे, नौकरी की गालियाँ खाई, बेइज्जती कराई, पर काम नहीं पकड़ा दोबारा बाबा साहब कहने पे। और जिन लोगों ने बाबा साहब की बात के कहने पे काम पर नहीं छोड़ा और उसी गंदे कानों कामों में लगे, तो गंदा काम खींच के नीचे लेके जाता है, तो नीचे लेके गया। तो इसमें बाबा साहब का क्या दोष है? बाबा साहब तो कहते हैं रास्ता बता रहा हूँ, चलना तो चलो, नहीं चल, चलना तो मत चलो। बुद्ध कहते हैं रास्ता बता रहा हूँ, चलना तो चलो, नहीं चलना तो मत चलो। तो हर व्यक्ति रास्ता बताता है, चलने का काम तो आपका है। तो जो आरक्षण में नौकरी दी गई है, वो आरक्षण में नौकरी किसी भी हालत में देने की ज़िम्मेदारी गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया की या स्टेट गवर्नमेंट की है। वो रविदासिया लोगों की या Kanshiram जी की या Kanshiram जैसे लोगों की नहीं है। आपको अगर ब्लेम करना है तो गवर्नमेंट को कीजिए, आपने उसको वोट दिया है या नहीं दिया है, गवर्नमेंट आपकी। आपने एक बार भी गवर्नमेंट को ब्लेम नहीं किया, आपने एक बार भी गवर्नमेंट को नहीं कहा कि गवर्नमेंट तुमने हमारे लिए आरक्षण क्यों नहीं दिया, या हमें क्यों नहीं तुमने पॉलिसी दी, या क्यों नहीं लेके आए। अरे भाई, बावन परसेंट आरक्षण ओबीसी का है, उसको सत्ताईस परसेंट मिलता है, पर वो सत्ताईस परसेंट में मज़े हैं, वो कभी अपना बावन परसेंट मांगते नहीं। जब मांगते ही नहीं तो देगा कौन? मांगो तो मिलेगा। यहाँ जो आरक्षण है, जो रिजर्वेशन है, उसको मांगो कि हमारा पूरा नहीं है तो मिलेगा। पॉलिसी बनवाओ कि भाई हमारी पॉलिसी क्या है क्या नहीं, उसको बनवाओ। तो ज़िम्मेदारी देने वाले की है, तो देने वालों को पकड़ो कि भाई तूने जो देने में भेदभाव किया है, तू बता इस भेदभाव का कारण क्या है। अब पकड़ो, पहले नहीं पकड़ा कि तुमने भेदभाव क्यों किया।
पर आप लोगों को ये भड़का दिया कि आपका आरक्षण आपका भाई ले गया और भाई को जाके पीटो। अरे भाई भाई को झगड़े से क्या फ़ायदा? वो आपका भाई है, कोई ना कोई तो उस आरक्षण को लेके जाता, जो पढ़ता वो लेके जाता, कम से कम बेकार तो नहीं गया। ये ठीक ऐसे है कि अगर गोभी का फूल कोई खेत में लगा हुआ है और वो तोड़ के किसी को दे दिया कि इसका काम कर ले, जो उसके लिए एलिजिबल है, जो झाल लेके आया है, जो टोकरा लेके आया, जो थैला लेके आया, कि तू थैले भर के ले जा। और जो आदमी थैला ही लेके नहीं आया, जो आदमी टोकरा ही लेके आया, वो कितने लेके जा सकता है? एक आध लेके जाएगा, दो चार लेके जाएगा, उसके सर पे गिरेगा, ये रास्ते में गिर जाएगा। अब आप ये कहो कि जी ये जो टोकरा लेके आया था इससे जाके ले लो। अरे भाई देने वाले, तू उसके लिए टोकरे का इंतज़ाम कर देता, तो उसके लिए बोरी का इंतज़ाम कर देता तो झगड़ा नहीं मचता। तू झगड़ा लगा रहा है, दरअसल तेरा काम है झगड़ा लगाना, तेरा काम रिजर्वेशन देना नहीं है। और ये बात आज इसलिए भी सिद्ध होती है कि दूसरे वाले भाई का आरक्षण भी चला गया। मतलब जो दीना भाना जी के फॉलोवर हैं, जो उनके जानने वाले हैं, जो उनके मानने वाले हैं, उनको तो आरक्षण उन्होंने दिया ही नहीं, जो गवर्नमेंट थी, सरकार थी। अब जो उनका भाई यानी जो रविदासिया थे, जो साहब Kanshiram वाले लोग थे, उनका भी आरक्षण चला गया। दोनों भाइयों को मार पीट के उनके आरक्षण खत्म कर दिया और आपस में लड़ा दिया। इस बात को कोई नहीं समझता, इस बात को कोई नहीं समझता कि दोनों भाई अगर मिल जाएँगे तो फिर ले लो आरक्षण। आरक्षण तो जैसे गया है वैसे आ जाएगा। पर कहानी बना दी, अब ए बी सी डी आरक्षण है, अब तुमको दो परसेंट मिलेगा, तुमको तीन परसेंट मिलेगा, तुमको पांच परसेंट मिलेगा, इनको इतना मिलेगा। अरे भाई मिलेगा तो जब ना जब होगा कहीं। अब आरक्षण की डिमांड का कोई फायदा नहीं है। अब आरक्षण गया, स्कूल प्राइवेट हो रहे हैं, स्कूल बंद हो रहे हैं, सरकारी डिपार्टमेंट खत्म हो चुके हैं, रेल जो सबसे बड़ा डिपार्टमेंट है वो बिकना शुरू हो गया है, बसें सारी जा, जा चुकी हैं, थोड़ी बहुत गिनी चुनी नौकरियाँ रहेंगी, वो भी एडमिनिस्ट्रेशन में रहेंगी। अब तो फोर्स भी आपने देखा होगा कि जो फोर्स का सिस्टम आया उसमें चार लोग जाएँगे, चार ट्रेनिंग लेंगे, एक को रखेंगे, तीन को निकाल देंगे। तो अब आरक्षण नहीं है कहीं भी। इसलिए आरक्षण पे लड़ने का या आरक्षण का जो पुराना सिस्टम है, आपको गवर्नमेंट से पूछना चाहिए, अपने भाइयों में नहीं लड़ना चाहिए। तो सर दीनाराम भाना जी हैं या सर Kanshiram सर हैं या मान्यवर Kanshiram जी हैं, ये दोनों आपस में भाई भाई हैं। आपको समझ में आता है तो आप भाई भाई मान के भाई भाई हो जाइए, और नहीं समझ में आता है तो आपकी बुद्धि पे जो बैठा हुआ है उससे पूछिए कि आपको मिला क्या, जिसने आपको ये पकड़ा दिया कि जाके आरक्षण के लिए लड़ो आपस में, जाके ये लड़ो कि सर दीना भाना जी का रेस्पेक्ट नहीं होना, जाके जिसने आपको लड़ाने के लिए बुद्धि दी है उससे पूछो कि आपने हमें खाली लड़ने का ही सामान दिया है या कुछ रोजगार भी दिया है या कोई चीज भी दी है, तो आपकी आँखें खुल जाएँगी। देने वाला आपको रोजगार देता होता, आपको कुछ देता होता तो आरक्षण पकड़ा देता चुपचाप कि ले लो, झगड़ा नहीं पकड़ाता, पर झगड़ा पकड़ा दिया। इस झगड़े को खत्म करने के लिए ही समण संघ, पुराना समण संघ और आपका समण संघ जरूरी है। क्यों जरूरी है?
आप अगर एक साथ हो जाएंगे तो क्या डिमांड करेंगे? पुराना आरक्षण भी दो और नया आरक्षण भी दो, और ये आरक्षण बंद हो रहा है इसको खोलो, और जो डिपार्टमेंट है उनको दोबारा से पब्लिक करो, गवर्नमेंट का बनाओ, उनको सरकारी बनाओ। पर आप अलग अलग रहोगे तो पिटोगे। अभी हालत ये हो गई है कि जो पुराने काम है वो भी नहीं मिलने वाले हैं, नए कामों की तो छोड़ दो। जो बच्चे पढ़ लिख गए हैं, कहीं भी पढ़े लिखे हैं, किन्हीं भी समुदाय में पढ़े लिखे हैं, उनके लिए कोई रोजगार नहीं है। बच्चे सारे मारे मारे घूम रहे हैं, ना इंडस्ट्री है ना फैक्ट्री है। प्राइवेट सेक्टर में इतना पैसा मिलता है कि आप पुराना कपड़ा पहन सकते हैं और सादा रोटी और सब्जी खा सकते हैं। रोटी सब्जी भी ऐसी होगी जिसमें प्रोटीन नहीं होगा, विटामिन नहीं होंगे, कभी आपकी बुद्धि ना चमक जाए। आपने ध्यान दिया होगा कि लेबर को सूखी रोटी चटनी के साथ मिलती है, सूखी रोटी या चने मिलते हैं। चने खाने से या सूखी रोटी खाने से घोड़े की तरह काम कर सकते हो आप, क्योंकि घोड़ा भी उतना ही खाता है, पर आदमी की तरह बुद्धिमान वाला काम नहीं कर सकते, क्योंकि बुद्धि को चलाने के लिए, ब्रेन को चलाने के लिए एक शरीर जो चाहिए उसके अंदर सारे मिनरल्स चाहिए, उसमें एक ऊर्जा का प्रभाव होता है, इलेक्ट्रिसिटी का प्रभाव होता है। उस इलेक्ट्रिसिटी को दौड़ाने के लिए आपको मिनरल्स खाने पड़ेंगे, यानी कि धातु की जो चीज होती है वो खानी पड़ेंगी। और ये जो मिनरल्स हैं और जो विटामिन्स हैं ये ब्रेन को बहुत अच्छी तरह से चलाते हैं, तो सोचने की ताकत बढ़ती है। इसलिए जो खाली रोटी खाते हैं चटनी के साथ में, वो गधे होते हैं, वो घोड़े होते हैं, वो सिर्फ मेहनत कर सकते हैं, सोच नहीं सकते। पर जो लोग विटामिन और मिनरल्स खाते हैं और बढ़िया खाना खाते हैं वो सोच सकते हैं। यही कारण है कि हमारे बच्चों की सोचने की तादाद इतनी ज्यादा हो गई कि वो कंपटीशन में ये जो बाकी इधर उधर के फालतू फंड के जो लोग थे उनसे ऊपर जाने लगे। ये चिंता का विषय हो गया। हमारे लिए तो खुशी की बात थी, ये चिंता का विषय हो गया उनके लिए जिनके बच्चे रुक गए। तो लेटरल एंट्री आ गई, जिसको उठाएंगे उसको अफसर बना देंगे। अब आप कितने भी इंटेलिजेंट हैं, अपने घर बैठिए, और घर बैठे बैठे तो लोहा भी जंग लग के बेकार हो जाता है, आदमी की तो बात छोड़ो। इसलिए घर नहीं बैठना है, घर बैठ गए तो खत्म हो जाएंगे। इसलिए इकट्ठे होना है। इकट्ठे होंगे तो बचे रहेंगे, इकट्ठे होंगे तो सारे अधिकार ले लेंगे, इकट्ठे होंगे तो जीत जाएंगे। पहले भी जीते हैं। नहीं समझ में आता तो देखो, मेरे दोनों तरफ दो फोटो हैं, एक सर दीना भाना जी का है और दूसरा सर Kanshiram जी का है। इकट्ठे हुए तो काम बना, अलग अलग होते तो क्या होता, दीना भाना जी अपनी किताब लेके अलग पड़े रहते, सस्पेंशन भी पड़ा रहता वहीं, छूटते नहीं। क्योंकि सर जो Kanshiram जी उन्होंने ये कहा था कि दीना भाना भाई आप कोर्ट केस लड़ो, तो दीना भाना जी का मेरे पास पैसे नहीं है, तो उन्होंने पैसा दिया उनको, और मध्य के जमाने में बहुत मोटी रकम दी ताकि केस लड़े। तो दोनों भाई मिले तो लड़े, और दोनों भाई अलग अलग होते तो ना तो Kanshiram जी आज यहाँ होते और ना दीना भाना जी का हम यहाँ परिनिर्वाण दिवस मना रहे होते। इसलिए उन बेवकूफों को जो दीना भाना जी को जात में खींच लाए और जो छोटा कर दिया, एक नेशनल और इंटरनेशनल फिगर को जात में खींच के छोटा करके कर दिया, उन लोगों से मेरा निवेदन है, इस वीडियो को सुनो। और जितने भी समण संघी हैं, कल ये वीडियो लग जाएगा, हर एक ऐसे व्यक्ति को जो ये कहता है कि आरक्षण हमारा खा गए, आपस में लड़ा रहे हैं, उसको जरूर भेजना कि इसको वीडियो को पूरी सुन और सुन के मेरे को टेलीफोन करके बता कि गलती कहाँ है और किसकी गलती है और क्यों गलती है। गलतियां सुधारी जा सकती हैं, पर अगर कोई मूर्ख अपने लालच में, अपने राग में, अपने द्वेष में, अपने एमएलए बनने में, अपने एमपी बनने में, अपना फोटो चमकाने में, अपना प्रशंसा में, अपनी प्रसिद्धि में, अपना नाम कमाने में लग जाता है, तो वो गलती नहीं होती, वो जान के किया हुआ कर्म होता है जो हमें गड्ढे में लेके जाता है। ऐसे आदमी को पहचानना चाहिए कि दोनों भाइयों को अलग-अलग करने वाले कौन हैं और दोनों भाइयों को एक साथ लेके आने वाले कौन हैं। समण संघ हमेशा उन लोगों के साथ खड़ा है जो दोनों भाइयों को, तीनों भाइयों को, चारों भाइयों को, पांचों भाइयों को, 6743 भाइयों को इकट्ठा करके और पुराने समण संघ में लाने की जिद कर बैठा है, क्योंकि जिद है जुड़ने की। जुड़ेंगे जीतेंगे। पहले भी जुड़े थे, जीते थे, अब भी जुड़े हैं, जीतेंगे। जो जुड़े हैं वो जीते हैं, जो नहीं जुड़े हैं वो मारे गए हैं। जुड़ना है, जीतना है, यही काम करना है। संघ को नमस्ते करना है, संघ को नमामि करना है, संघ को वंदन करना है, संघ को सैल्यूट करना है, संघ को सलाम करना है। संघ सर्वोपरि है, संघ को ही मानना है, संघ नमामि बोलना है। संघ नमामि, जय भीम, नमो बुद्धाय।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत
बहुत बढ़िया,
बहुत बहुत साधुवाद,
साधु, साधु,
साधुवाद। बहुत अच्छा कंसेप्ट दिया, बहुत बहुत साधुवाद।
बहुत बढ़िया सुधीर राज साहब।
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया।
साधुवाद भाई साहब, जय भीम, नमो बुद्धाय,
साधु, बहुत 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 साधुवाद।
साधु, साधु,
साधु, साधु, साधु।
साधु।
अगला कॉन्सेप्ट रमेश कटके सर जी का है।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu, sadhu.